आज conceptakafunda कुछ इंटरेस्टिंग बातें लेकर आए आपके साथ, जैसे lipstick में ऐसा क्या है जिसे जान के आप हैरान हो जाएंगे। हमारे बचपन का क्वेश्चन, पहले मुर्गी आई या अंडा। burj khalifa ले जाकर दिखाएंगे आपको एक अद्भुत नज़ारा। आखिर डेंटिस्ट क्यों डरे डरे रहते हैं snail से? और भी बातें होंगी, आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ज़्यादातर lipstick में पियरलेसेंस नाम का एक सब्सटेंस डाला जाता है जो lipstick को चमक देता है। यह फिश के स्केल्स में पाए जाते हैं, इसलिए lipstick लगा के मंदिर जाने वाले लोग थोड़ा ध्यान दें।
सबके मन में कभी न कभी ये सवाल आया होगा कि पहले मुर्गी आई या अंडा। ये तो श्योर है कि मुर्गी से पहले अंडा आया, क्योंकि लगभग 340 मिलियन ईयर्स पहले जो जानवर पाए जाते थे वो अंडा ही देते थे। उस वक्त चिकन का नामो निशान नहीं था, क्योंकि ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि चिकन का एवोल्यूशन 58,000 ईयर्स पहले हुआ। लेकिन रुकिए ज़रा, चिकन और चिकन के अंडे की बात करें तो कई साइंटिस्ट मानते हैं कि चिकन के अंडे बनने में एक खास तरह के प्रोटीन की ज़रूरत होती है जो सिर्फ चिकन के ओवेरी में ही पाया जाता है। इसलिए यह कहना गलत नहीं है कि पहले चिकन आया फिर चिकन का अंडा।
क्या आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रुई जैसे हल्के दिखने वाले ये बादल 1 मिलियन पाउंड का हो सकता है? कई रिसर्चों के बाद ये पता लगाया गया है कि एवरेज cumulus cloud का डेंसिटी 0.5 ग्राम पर क्यूबिक मीटर होता है। तो अगर ये 1 किलोमीटर का भी हुआ तो ज़रा सोचिए इसका भार लगभग 5 लाख केजी यानी 550 टन हो सकता है। तो अगर आप मैथ पढ़ते हैं तो ज़रा कमेंट करके बताइए इसमें लगभग कितना लीटर पानी होगा। snail दुनिया भर में पाए जाने वाले सबसे प्यारे जीवों में से एक। यह नमी वाले जगहों पर पाया जाता है। इसके नरम शरीर को बचाने के लिए इसके ऊपर ये सेल होते हैं। इसके छोटे से माउथ में लगभग 25,000 तक छोटे छोटे टीथ होते हैं जिसे रेडुला कहा जाता है। अगर ये डेंटिस्ट से मिलने जाए तो वो पहले ही हाथ जोड़ लेते, भैया हमसे ना हो पाएगा। दुबई की ये इमारत दुनिया की सबसे ऊंची इमारत है, जिसकी ऊंचाई 2722 फीट है। इसमें टोटल 163 फ्लोर है। इसमें लगाई गई लिफ्ट दुनिया की सबसे तेज़ चलने वाली लिफ्ट है। और एक खास बात, यह इतनी ऊंची है कि एक ही शाम में 2 बार सूर्यास्त देखा जा सकता है। अगर आप नीचे वाले फ्लोर पे सूरज को डूबते देख चुके हैं तो लिफ्ट से सबसे ऊपर वाले फ्लोर पे जाइए, आपको सूरज बिल्कुल ऊपर दिखेगा। फिर से सूरज को आप डूबते देखें। उफ, ये पल कितना मज़ेदार होगा ना। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।